हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आई होप सब बढ़िया हैं, मस्त हैं। यूपी scholarship 2022-23 पैसा आने को लेकर एक नोटिस जो है वो डीडब्ल्यू से जारी हुआ है। इसके अलावा एक नहीं दो है, दोनों नोटिस पे बात करूंगा। एक आर्टिकल है उसको भी कवर करूंगा। इसके साथ साथ कुछ छात्रों का पैसा रिसीव हुआ है तो उसके बारे में भी जानकारी देने वाला हूं, तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। वीडियो स्टार्ट करूं उससे पहले चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलना। किसी भी प्रकार की ऑथेंटिक अपडेट अगर आपको चाहिए scholarship से जुड़ी या फिर यूपी फ्री टैबलेट स्मार्टफोन, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो अभी। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको सारी जानकारी। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं एक नोटिस जारी हुआ है, साफ साफ लिखा है कि अनुसूचित जाति सामान्य वर्ग दशमोत्तर छात्रवृत्ति वर्ष 2022-23 योजना अंतर्गत आवश्यक सूचना। और ये डीडब्ल्यू से नोटिस है। क्या इसमें बताई जा रही हैं बातें आप समझो। जिन छात्र छात्राओं का छात्रवृत्ति स्टेटस में verified verified recommended by district scholarship committee प्रदर्शित हो रहा है, उन छात्रों का जनपद स्तर से किसी भी प्रकार की कार्रवाई अपेक्षित नहीं है। छात्रवृत्ति एवं शुल्क प्रतिपूर्ति की धनराशि दिनांक 31 मार्च 2023 तक शासन निदेशालय स्तर से बजट की उपलब्धता के आधार पर अंतरित की जाएगी। यानी कि बजट के ऊपर है भाई पैसा भेजा जाएगा। और ये पैसा 31 मार्च तक, मैं भी आपसे कई मरतबा कह चुका हूँ और यह नोटिस भी साफ साफ कह रहा है कि भाई 31 तक इंतज़ार करना होगा, 31 तक आना होगा तो आएगा, नहीं आना होगा तो नहीं आएगा। ये हो गई क्लियर बात। इसके अलावा यहाँ पे देखिए दूसरा पॉइंट कि जिन छात्र छात्राओं का छात्रवृत्ति स्टेटस में pending at district scholarship committee प्रदर्शित हो रहा है, उन छात्र छात्राओं का डाटा जनपद स्तर से अग्रसारित किए जाने की कार्रवाई प्रक्रियाधीन है। यानी कि पेंडिंग है तो आपका अभी फॉर्म प्रोसेस में है और इस पर जल्द ही निर्णय लिया जाएगा। ये हो गई एक बात। दूसरी बात, इन छात्रों का पैसा अप्रैल में आएगा और फॉर्म वेरीफाई अप्रैल के फर्स्ट वीक में हो गया। तो जिन भी छात्रों का गलत वजह से रिजेक्ट हुआ है या सम समवाट किसी अन्य समस्या के कारण उनको प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है उनके स्टेटस में, तो उन छात्रों का जो भी कार्रवाई है वो अप्रैल मंथ में होगा। देखो, बाकी छात्रों का पैसा जो है इकतीस मार्च तक भेजा जाएगा। तीसरा पॉइंट आप समझो, इसके अतिरिक्त उक्त दो बिंदुओं के संबंध में छात्र छात्रा जिला समाज कल्याण अधिकारी प्रयागराज से कार्यालय में संपर्क न करें ताकि डाटा अग्रसारण के कार्य में किसी प्रकार का कोई विघ्न बाधा उपलब्ध न हो सके। जिला समाज कल्याण अधिकारी प्रयागराज से ये अपडेट थी जो मैंने आपको बताया। अब भाई निष्कर्ष क्या है, अब इस बात को आप समझो। अभी जिन भी छात्रों का फॉर्म वेरीफाइड है, नहीं वेरीफाइड है, सब पेशेंस के साथ इंतज़ार करो। जिनका पैसा वेरीफाइड है वो इकतीस मार्च तक पैसा मिल जाएगा उनको, जिनका नहीं है उनको अप्रैल में मिलेगा। तो अप्रैल तक आपको धैर्य रखना होगा।
समझ रहे हो, कुछ छात्रों को धैर्य रखना होगा। हालांकि जिन छात्रों का रिजेक्ट हुआ है, जिन छात्रों का पेंडिंग है, उन छात्रों के चांसेस कम हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि हंड्रेड परसेंट आएगा, चांसेस कम हैं, लेकिन हाँ ये भी नहीं कहा जा सकता कि एकदम से सही नहीं होगा और किसी का नहीं आएगा, ये कहना भी। तो यहाँ पे देखिए अलग अलग स्टूडेंट काफ़ी शिकायत कर रहे हैं सीएम हेल्पलाइन पोर्टल पे।
गलत होगा।
तो छात्र को छात्रवृत्ति का लाभ नहीं मिला, इसके रिगार्डिंग उसने कंप्लेन किया और वहाँ से क्या जवाब आया है कि उक्त के क्रम में शिकायतकर्ता छात्र अतौर रहमान को दूरभाष पर अवगत करा दिया गया है कि जो भी ऑनलाइन आवेदनों को अग्रसारित किया जाता है उसका देखो बजट के सापेक्ष सारी चीज़ें होती हैं। मतलब आप समझ रहे हो कि भाई बजट के अकॉर्डिंग सारा कुछ होगा। अब गवर्नमेंट बजट तो अभी पर्याप्त है, अब गवर्नमेंट मुकर जाए अपने बात से, नहीं देना चाहे वो अलग बात होगी। और बजट का ही यहाँ पे देखिए अब बार बार जिक्र आ रहा है अलग अलग नोटिस में। इसका मतलब ये है कि इकतीस मार्च के बाद बजट का हवाला देके छात्रों को निराश किया जा सकता है। कुछ छात्रों के केस में, ये सभी के केस में ऐसा नहीं होगा। और यहाँ पे साफ साफ लिखा है भाई कि छात्रवृत्ति संभवतः माह मार्च तक आएगी, यानी कि इकतीस मार्च तक आप लोगों को इंतज़ार।
देखिए एक आर्टिकल।
आर्टिकल है उसको बता दूं, सरकारी जॉब फाइंड आप गूगल क्रोम पे सर्च करके अपना स्टेटस भी देख सकते हो। यहाँ पे एक आर्टिकल है, छात्रों की छात्रवृत्ति आना शुरू, चेक करें, 25 मार्च तक सभी की आ जाएगी। और ये लेटेस्ट आर्टिकल मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ कि यूपी scholarship कब आएगा, इसके रिगार्डिंग छात्र काफ़ी परेशान हैं, आखिर scholarship कब आएगी। इन सारी चीज़ों के रिगार्डिंग आपको बता दूं कि आर्टिकल में साफ-साफ कहा जा चुका है कि भाई 25 तक आएगी, और हालांकि ये लास्ट डेट 31 तक है, इनके हिसाब से आर्टिकल है कि भाई 25 तक। अब सभी छात्रों के मन में ये डाउट आ रहा होगा क्या उनकी scholarship आएगी। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि अभी छात्रों का फॉर्म जो डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी से वेरीफाई हुआ है वो छात्र पात्र हैं और उन्हीं की scholarship जो है वो टाइम से भेजी जाएगी। तो इसको आप विजिट करके पढ़ सकते हो, बाकी का आपको यहाँ से लिंक मिल जाएगा, तो आप अपना scholarship का स्टेटस PFMS के थ्रू पैसा भी चेकआउट कर सकते हो। इसके रिगार्डिंग आपको क्रोम पर या फिर गूगल सर्च इंजन पर सरकारी जॉब पॉइंट सिंपल सा टाइप करके सर्च कर देना है, समझ गए। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो ये हो गया। बाकी का कुछ छात्रों का कमेंट है, प्रकाश भाई डीडब्ल्यू की तरफ से दिया गया नोटिस जिसमें लिखा गया है कि पैसा 20 तारीख तक आएगा लेकिन नहीं आया और 20 तारीख बीत चुका बीत चुका है, तो परेशान ना हो, ऐसा कुछ नहीं है। नोटिस भले उसमें था, नोटिस के हिसाब से कोई कार्य हुआ नहीं ना, हर काम डिले चल रहा है, तो भाई पैसा ऑब्वियस सी बात है डिले होगा और डेट बढ़ेगी आप लोगों की खातिर। बाकी ट्विटर पे मैं कैंपेन करने का सोच रहा हूँ, तो कल आ, मैं दोपहर में एक बजे ट्विटर पे ट्वीट करूँगा आप लोगों की खातिर। तो लिंक इन डिस्क्रिप्शन, ट्विटर पे सभी लोग जुड़ जाओ और रिट्वीट करो, शेयर करो। देखो सुस्त रहोगे तो कुछ नहीं मिलेगा, समझ रहे हो। मांगने से भीख मिलता है, खैरात मिलता है, कहावत है ना, तो फिर वही हाल है। अपने हक की लड़ाई लड़नी पड़ती है, अपने हक को छीनना पड़ता है। तो यही कहानी है।
बाकी का 31 मार्च तक इंतज़ार क्यों करें हम स्टूडेंट्स, क्योंकि 31 मार्च तक इंतज़ार करने का नोटिस नहीं आया। अभी नोटिस दिखाया बच्चा, 31 मार्च तक इंतज़ार करो स्टार्टिंग में। तो जो भी छात्र जिनके जहन में ये सवाल है वो निश्चिंत रहें। बाकी का इस बात पे वीडियो बनाइए, क्योंकि ये सवाल मेरे कॉलेज के सभी स्टूडेंट्स का है। सभी ने आपके चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है, प्लीज़। बिल्कुल देखिए, ऐसे कमेंट्स को मैं तुरंत पिक कर लिया। देखो ऐसा नहीं मैं कमेंट्स को सारे रीड कर रहा हूँ, वीडियो के माध्यम से उसको ओरली कवर भी कर देता हूँ। परेशान नहीं होना है, नोटिस एकदम स्पष्ट रूप से आ चुकी है। अभी स्टार्टिंग में वीडियो में दिखाया 31 मार्च तक पैसा भेजा जाएगा और ये अलग अलग अधिकारियों की ज़बान से कहा जा चुका है, एक दो बार नहीं कई मर्तबा, इवन दो निदेशालय से भी यही जानकारी सामने निकल के आई है। तो इस मामले में आपको निश्चिंत रहना है। बाकी जिनका रिजेक्ट है, पेंडिंग है, उनके रिगार्डिंग भी मैंने बातें बता दी कि अप्रैल में कार्रवाई होगा। अभी भी कोई डाउट है, अभी भी कोई कन्फ्यूज़न है तो आप कमेंट करके बता सकते हो। बाकी आज की डेट में जिन छात्रों का भी scholarship आया हो वो इंस्टाग्राम पे स्क्रीनशॉट ज़रूर से सेंड करना। बाकी कुछ छात्रों ने स्क्रीनशॉट सेंड किया है कि उनकी scholarship आई है, तो उसको मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर करूंगा। मतलब इसके बाद अभी शाम वाले वीडियो में, देर शाम को एक वीडियो आएगी, उसमें मैं प्रूफ कई सारे स्क्रीनशॉट दिखाने वाला हूं। तो आप लोग भी स्क्रीनशॉट भेज दो जिनका जिनका पैसा आया है, रिसीव हुआ है, कमेंट करके बताना। और कमेंट करके क्या बताओगे, फेक कमेंट कर रहे हैं कई छात्र, तो जेन्युइन कमेंट करके बताना। और इंस्टा पे मैसेज करो, link in description, Insta Twitter दोनों का, दोनों जगह जुड़ जाओ। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि देरी कर रहे हो, कोई भी छोटी बड़ी अपडेट हो आपसे मिस नहीं होगा। जब तक आप सब्सक्राइब नहीं करोगे तब तक आपसे समय रहते वो सारी चीज़ें आप तक नहीं पहुंचेंगी। मिलेंगे किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thanks for watching. जय हिंद, वंदे मातरम, टेक।